हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू टेंडर अनलाइसिस आप स्क्रीन पर देख सकते हैं ओएन जीशी का ये वेफ साइट ओपन है तो आज मैं आपको ओएन जीशी के सिविल वर्ड्स रिलेटेड टेंडर आपको बताने जा रहा हूं तो इसमें दो अपटेट आज मैं आपको दूँगा एक जो है 57,00,00 के आसपास का टेंडर है और दूसरा टेंडर है आपका एराउं 15,00,00 का दोनों अलग-अलग टेंडर हैं ओके तो दोनों में आप अप्लाई कर सकते हो अलग-अलग ओके तो अगर आप 57,00 में इलिजिबल नहीं है तो 50,00,00 वाले में भर सकते हैं तो इसमें देखते हैं आपको कैसे टेंडर फिल करना है क्या इलिजिबलेटी क्रेटेरिया है क्या क्या डोकुमेंट्स मागे हैं मोस्ट इंपोर्टन थिंग उसको हम कवर करेंगे ओके और डिसकस करने से पहले अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है त प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि regular everyday आपको tender किशी भी you know stream से हो चाहे वो civil से हो mechanical से हो या फिर you know कोई भी waters से related हो photography से furniture से किशी भी तरह का tender हो आप मुझे लिख सकते है मैं उस related update आपको देता रहूंगा okay so first tender discuss करते है guys यह है आपका जो है water tank replacement का तो water tank है पुराना है उसको दूसरा वहाँ पे लगाना है उसको replace करना है okay so यहाँ पे EMD amount जो है आपका 29,000 का होगा और यह tender 20 September तक आप online fill कर सकते हैं okay 20 September तक 29 August को यह release किया गया है tender and 20 September तक आप इसको कर सकते हैं okay so now यहाँ पे देखेंगे guys इसमें 14,65,004 रुपए का यह tender है 3 months में आपको यह work complete करके देना है और most of thing जो है इसमें है experience का right so last seven year में यहाँ पे clearly mentioned है last seven year में अगर आपने यहाँ पे 11,72,003 रुपए 84 पैसा का का काम किया है एक project एक work तो आप इस tender को भर सकते हैं दूसरा अगर यह एक वाला नहीं है तो दूसरा अगर आपका 7,32,502 रुपए 84 पैसे का दो टेंडर किया है कम से कम इससे ज़्यादा भी हो सकता है तो तो आप कर सकते हैं दो अगर आपके पास 11,12,000 का नहीं है तो 7,32,000 का दो work experience आपको दिखाना पड़ेगा okay यह इससे eligibility कि 7,00,000 का अगर आपने work नहीं किया है तो तीन काम जो है तीन project जो है आपका 5,86,000 एक रुपया बिरानवे पैसा का होना चाहिए right और यह work जो है इन तीनों में से कोई एक work experience मतलब इन तीनों में से कोई eligibility में अगर आप आते हैं तो आप apply कर सकते हैं अब यह work किस तरह का हो तो overall यह civil work होना चाहिए right civil work okay so or guys इसमें 100% work completion होना चाहिए अच्छा work experience उसमें you know mention होता है जब work completion certificate मिलता है तो वो आपका होना चाहिए कोई एक बड़ा project है जैसे की 3-4 करोड का project है उसमें से ऐसा नहीं कि अगर आपने आधा काम कर लिया and then फिर like उसका लगा दोगे you know like you know 10 लाग 12 लाग का तो वो consider नहीं होगा है ना तो यह चीजे हैं तो इस बात का अभियान रखेगा guys and इसमें most of important thing है जो आपका work experience के 3 financial year में कितना का आपने काम किया हुआ है तो at least आपका 60 थो आउट 50 थो आउट जो है यह work experience आपको like work experience नहीं turnover total work आपने financially कितना you know किया है तो वो यह BOQ में आपका cost breakup होगा इसका material का किस तरह का material आप use करेंगे तो BOQ में जब आप quotation बनाएंगे and then submit करेंगे तो बहुत work out करना पड़ेगा तो यहां से अगर आप download करते हैं तो पूरा update मिल जाएगा तो एक tender यह है guys and दूसरा tender मैं आपको बताता हू then फिर मैं आपको बताऊंगा brief मैं आप कैसे visit करेंगे site पे okay so दूसरा tender है चार मन्त में आपको काम complete करना है तो क्या काम है construction of RCC partition wall तो जो है wall partition बनाना है कहां पे बनाना है god pound तो एक तलाब है उसमें अंदर तलाब में आपको wall बनाना है ठीक है उसके अंदर पाने में right और उ उस pond के जो periphery पे pathway है उसको renovate करना है और जो है railing जो है वो भी आपको बनाना है railing को भी आपको क्या करना है रिनुवेट करना है तो यह work है partition wall के through and then repairing of pathway and आपका railing तो यह काम है और एक लाग बारहाजार पांस्वा का EMD amount है तो यहाँ पे 29 September तक आप tender fill कर सकते हैं तो यहाँ पे guys आपका यह tender amount जो है 56,12,722 रुपे का है tender value तो इसमें work experience जो है वो अगर आप एक work experience देते हो तो फिर आपको यहाँ पे guys 44,90,178 का एक work experience देना होगा minimum अगर दो work experience देते हो guys तो 28,6,361 का देना होगा अगर वही आप तीन work experience देते हो तो 22,45,90 रुपीज का आपको यह work experience देना पड़ेगा तो अगर आपके पास एक work experience 44,90,000 का है तो यह दोनों की जरुरत नहीं पड़ेगी अगर यह नहीं है तो इसकी जरुरत पड़ेगी performance report, work experience में यह साथ में होना चाहिए, proof of release of performance, security after completion of contract, proof of settlement इन सब में से कोई एक document आप दे सकते हैं along with work experience okay so इसमें guys क्या है एक और चीज़ मैं बताना चाहूंगा तो आपने देख लिया इसमें basic चीजें तो इसमें क्या है जैसे कि public sector या states central government का public sector unit है या central government के जो है आप you know parcel work है या central government organization से related आपका you know like unit है तो उनको EMD amount नहीं भरना पड़ेगा okay and इसमें MSME के जो के अंदर जो company आती उनको या फिर जिनको जिनके पास MSME नहीं है वो उनको भी यहाँ पर EMD amount भरना पड़ेगा MSME को भरना पड़ेगा और जो MSME नहीं है उनको भी भरना पड़ेगा और किनको नहीं भरना पड़ेगा जो central government या government related organization है या उसके approved organization है तो उनको EMD नहीं भरना पड़ेगा यह basic things है उसके अलावा इसमें बहुत सारा penalty होता है अगर आप time के काम complete नहीं करते हैं उसके बाद अगर EMD amount भर रहे हैं तो अभी EMD amount का पैसा नहीं बढ़ना है बीवीजी bank guarantee आप दोगे तो यह bank में कोई भी central और standard bank से आप बीवीजी बना सकते हो bank guarantee right तो यह आपके content जो होंगे या फिर जो documentation देखते हैं वो अच्छे से आपको बता सकते हैं clearly फिर भी कोई doubt होगा तो आप हमसे पूछ सकते हैं मैंने बहुत सारे tender भड़े हैं और काम भ सो यह काफी you know technical things हैं क्योंकि जब आप tender फिल करते हो तो जो बीव क्यू होता है उस पर बहुत work करना होता है जो भी documentation होता है जो भी आप material यूज करते हो तो उसका IS or international standard organization based document आपको submit करना होता है और right जितने भी documents होते हैं काफी carefully as per requirement आपको submit करना होता है है ऐसा नहीं है कि जो नहीं जो मांगा है वो document नहीं है कि उसके replacement में कोई और दे रहे हैं तो ऐसा possible नहीं होता है reject हो जाएंगे technical round में technical round कि इसलिए होता है ताकि आपके documents as per the requirement आपका submit होना चाहिए इसलिए technical round होता है जब technical round जैसे 29 September last day तो उसी दिन open हो जाएगा आपको mail आ होते हैं देन फिर financial bid में चहां कि आपके पास option होता है आपको कितना कम जो एलवन होगा उसी को tender मिलता है राइट गाईज सो यह चीज़े हैं तो बहुत work out करना पड़ेगा आप पोड़े term condition को देखिए अच्छे से पढ़िए और फिर उसका quotation त्यार कीजिए cost break up त्यार कीजिए everything they will ask okay and yeah so कोई और issue होगा तो आप मुझे you know whatsapp or instagram पे post सकते हो लिंक दिया गया है description box में so good luck guys आपको करना क्या है see see the things over here so यह ONG का website है you have to visit over here tender right once you will visit tender then you will go down यहाँ पे जाएंगे आप नीचे तो यहाँ पे देखेंगे guys tender right इस पे क्लिक करेंगे you will get this page and again over here यहाँ पे partition wall वाला तो यहाँ से यह वाला मिल जाएगा and then जब आप registered करेंगे new member होंगे तो आपका new registration होगा and then फिर आपका पूरा document डाउनलोड करेंगे आप and then फिर work out करके उसके बाद आप जो है tender dieser thank you guys thank you